ऑल राइट तो इस card trick को करने के लिए यहाँ पे मेरे पास एक डेक ऑफ़ कार्ड्स है एंड आप चेक कर सकते हो सारे कार्ड्स जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है। तो अभी ये डेक मैं स्पेक्टेटर को दूँगा, वो जो है कार्ड्स को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेगा। एंड मिक्स करने के बाद अभी मैं स्पेक्टेटर को बोलूँगा कोई भी एक कार्ड सेलेक्ट करने लेट से वो सेलेक्ट करता है इस कार्ड को। तो ये है स्पेक्टेटर का सिलेक्शन ये आपको याद रखना है। अभी के लिए इसको हम लोग डेक के बीच में रख देते हैं और फिर मैं डेक को एक बार अच्छे से शफल कर दूँगा। इससे क्या होगा, जो स्पेक्टेटर का सिलेक्शन है वो बीच में कहीं खो जाएगा एंड चीज़ों को और ज़्यादा मुश्किल करने के लिए मैं स्पेक्टेटर को बोलूँगा जो डेक है उसको बीच में कहीं पे भी कट करने। लेट से वो यहाँ पे कट करता है। अब ये जो पैकेट है इसको हम लोग फेस अप कर देने वाले हैं और जो ये फेस डाउन पैकेट है इसके साथ हम इसे शफल करेंगे। तो इससे क्या होगा, ये काफ़ी मेसी वे में जो पूरा डेक है वो शफल हुआ है। कुछ कार्ड्स फेस अप है, कुछ कार्ड्स फेस डाउन है। एंड अभी स्पेक्टेटर का सिलेक्शन को ढूँढने के लिए पहले ये जो डेक है इसको हम स्प्रेड करते हैं। एंड स्प्रेड करने के बाद मुझे लग रहा है जो स्पेक्टेटर का सिलेक्शन है वो होगा ये वाला कार्ड। तो ये जो कार्ड है ये होगा स्पेक्टेटर का सिलेक्शन नाइन ऑफ़ क्लब्स। तो यही है ट्रिक, चलिए देखते हैं इसको करते हैं कैसे है। ऑल राइट, इस card trick को करने के लिए आपको एक डेक ऑफ़ कार्ड्स चाहिए होगा। अब पहले आप क्या कर सकते हो, ये जो डेक है ये आप स्पेक्टेटर को दे सकते हो, वो जो है खुद कार्ड्स को अच्छे से मिक्स कर लेगा। एंड मिक्स करने के बाद आप क्या करोगे, आप स्पेक्टेटर को बोलोगे कोई भी एक कार्ड सेलेक्ट करने। लेट से वो सेलेक्ट करता है इस कार्ड को जो कि है फोर ऑफ़ स्पेड। अब ये जो फोर ऑफ़ स्पेड है इसको आपको कंट्रोल करके ऊपर ले आना है। मैं ये जो ट्रिक है इसमें जो कार्ड कंट्रोल का यूज़ करता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। तो जो उसका सिलेक्शन है उसको हम लेते हैं और फिर मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से कट करके जो है वो जो सिलेक्शन है उसको मैं ऐसे इंसर्ट करता हूँ। और जब मैं इसको डेक के अंदर डालने वाला हूँ तब मैं क्या करता हूँ, थंब के मदद से ये जो कार्ड है जो सिलेक्शन है इसको मैं ऐसे नीचे की तरफ़ पुश करता हूँ और फिर मैं इसको इंसर्ट करता हूँ। इससे आप नोटिस करोगे यहाँ पे एक गैप बन रहा है और ये जो गैप है इसी के मदद से हम लोग यहाँ पे एक थंब ब्रेक लेने वाला है। तो जो सिलेक्शन है उसके ऊपर यहाँ पे मैंने एक थंब ब्रेक लिया हुआ है, जो थंब है उसके मदद से मैंने यहाँ पे एक ब्रेक लिया हुआ है। अब ये जो ब्रेक के ऊपर का पैकेट है इसी को मैं तीन बार कट करता हूँ। तो सिंपली ये जो ब्रेक है इसको मैं ट्रांसफ़र करता हूँ पिंकी ब्रेक में। तो यहाँ पे ये जो गैप बना हुआ है यहाँ पे मैं अपना पिंकी फिंगर को इंसर्ट करता हूँ कुछ इस तरीके से। एंड अभी ये जो टॉप के कार्ड्स हैं इसको आप कट करोगे मैक्स टू मैक्स तीन बार, तो one two and third time आप क्या करोगे, जो पिंकी ब्रेक है उसके ऊपर का जो पूरा पैकेट है उसको आप कट करके कुछ इस तरीके से बाकी के कार्ड्स ऊपर रखोगे। इससे स्पेक्टेटर का जो सिलेक्शन है वो ऊपर आ जाएगा। इसके बाद आप एक रिफल शफल कर सकते हो। जस्ट मेक श्योर करना कि जो फोर ऑफ़ स्पेड वाला पैकेट है, ये वाला पैकेट, इसको आप एंड में रिफिल करो। तो इससे भी फोर ऑफ़ स्पेड ऊपर ही रहेगा। एंड फिर लास्ट में मैं एक फॉल्स कट करता हूँ, जो मैं आपको बता देता हूँ। मैं सिंपली ऐसे एक स्विंग कट करता हूँ। फिर जब मैं दोबारा स्विंग कट करने जाता हूँ तब क्या करता हूँ, ये जो पैकेट है इसके नीचे मैं एक ब्रेक लेता हूँ, यहाँ पे पिंकी फिंगर को इंसर्ट करके, एंड फिर इस पैकेट को हम नीचे रखते हैं, फिर ये जो ब्रेक के ऊपर का पूरा पैकेट है इसको नीचे, और फिर एंड में लास्ट पैकेट, इससे फोर ऑफ स्पेड जो है वो ऊपर आ जाता है। ठीक है, इसके बाद आप क्या करोगे, इसके बाद आप स्पेक्टेटर को बोलोगे कि मैं जो है कार्ड्स को अभी एक मेसी वे में शफल करने वाला हूँ। बेसिकली जो ट्रिक है उसको और ज़्यादा हम लोग मुश्किल करने वाला है। तो स्पेक्टेटर बीच में कहीं पे भी कट करेगा, लेट्स से वो यहाँ पे कट करता है। अब आपको पता है उसका जो सिलेक्शन है इस पैकेट के ऊपर में, राइट। तो आप ये वाला जो पैकेट है जहाँ पे उसने कट किया उसको आप फेस अप करोगे और फिर आप face up into face down shuffle करोगे। बट मेक श्योर करना कि ये जो फोर ऑफ डायमंड है इसको आपको एंड में रिफिल करना है एज अ सिंगल कार्ड। तो आप ऐसे रिफिल शफल स्टार्ट करोगे एंड जो फेस अप पैकेट है उसको आपको पहले रिफिल करके खत्म कर देना है सिर्फ फोर ऑफ डायमंड को छोड़ के, एंड फिर एंड में ये जो फोर ऑफ डायमंड है इसको आपको जो टॉप कार्ड है उसके ऊपर रिफिल करके जो शफल है उसको क्लोज कर देना है। इससे क्या होगा, जो सिंगल फोर ऑफ डायमंड है वो हमारे सिलेक्शन के ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पे फोर ऑफ स्पेड हमारा सिलेक्शन है और उसके ऊपर फोर ऑफ डायमंड। तो ये जो फोर ऑफ डायमंड है ये बेसिकली एक की कार्ड की तरह काम करता है। इसी की मदद से आप जो है स्पेक्टेटर का सिलेक्शन को ढूंढते हो। इसके बाद आप चाहो तो आप डेक को ऐसे कट कर सकते हो एंड कट करने के बाद आप क्या करोगे, आप डेक को ऐसे टेबल पे स्प्रेड करोगे और आपको सिंपली वो जो फोर ऑफ डायमंड है उसको ढूंढना है। तो यहाँ पे फोर ऑफ डायमंड है, इसके बाद का जो कार्ड होगा वही होगा स्पेक्टेटर का सिलेक्शन फोर ऑफ स्पेड। तो यही है पूरा ट्रिक, इसको अच्छे से प्रैक्टिस करना परफॉर्म करने से पहले। एंड अगर ट्रिक पसंद आएगा तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। अभी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you for watching.